हेलो काईज मैं हूँ वनीश्या सीखो सिखाऊ चैनल में आपका स्वागत रहे हैं अम डीजी के कुश्चिन्स प्रपार कर रहे हैं मैं दो वीडियो बना चुकी हूं और अब हम पड़ेंगे आज रिलेशन्शिप आज हम अब्जेक्टिक कुश्चिन्स देखेंगे वो है र ठीक है तो फर्स्ट हमारा कुश्चिन्स है रिलेशन्शिप में आपरेशन होते हैं यानि कि कौन-कौन से आपरेशन हो सकते हैं देखें डिफाइर रिलेशन्शिप सेव रिलेशन्शिप डिलीट रिलेशन्शिप यह तो तिनों ही आप्शन सही है तो हमारा जो आंसर है व अगर आप framework आपने कुछ इक टेबल के डाटा जो है वह दुसरी टेबल में लीना है थीक say अ कोपी घठाडना ए टो उसके लिए अपन पहuring आप यह तो हमारा जो आंसर वह क्या हों चाले एक टेबल को डिलीट करने के लिए डुप्लिकेट रिकोड को डूनने के लिए डुप्लिकेट रिकोड को अपडेट करने के लिए क्यूरी को रिकर्डेट करने के लिए देखे नाम से पता चाल रहा है तो इसके लिए कुछ से क्योरी कप रोख किया जाता है तो इसके लिए देखिए option है हमारे पास append query option b find duplicate query option c find unmatched query option d update query तो जो मारा answer ही हो किया जाएगा find unmatched query देखिए कुछ questions तो ऐसे आते हैं जिनके answer उन questions में ही चुपे होते हैं बस आपको थोड़ा दिवाग लगाना होता है program Cross tab query का use क्यों किया जाता है option A data analysis करने के लिए, option B record update करने के लिए, option C record delete करने के लिए, option D duplicate record को search करने के लिए तो मारा answer क्या हो जाएगा, data analysis करने के लिए, देखें जो cross step query होती है, उसका प्रयोग data को analysis करने के लिए, यानि कि उसका visualization करने के लिए प्रयोग की जाती है ठीक है, next question देखिए, price सबसे ज़्यादा किस query का प्रयोग किया जाता है, option A select query, option B action query, option C cross tab query, option B SQL query, तो ज़्यादा तर जो selected query का, जो select query होती है, उसका उप्रयोग होता है, ठीक है, next question देखते हैं, एक से ज़्यादा table में से समान सूचना को कैसे प्राप्त कर सकते हैं, option है, normalization, option B relationship, option C query, option D report, तो एक से ज़्यादा table में से समान सूचना को प्राप्त करना है, तो आपको उन दो tables के वेज में क्या बनानी पड़ेगी, relationship, तो जो हमारा answer है, वो क्या हो जाएगा, relationship, relationship, क्योंकि relationship जो होते हैं, वो उनी table में बनती है, जिन में कुछ common, हमारी attributes होते हैं, कुछ common records होते हैं, ठीक है, next question देखिए, दो table के बीच relationship बनाने के लिए, क्या होना आवश्चे के, अगर आप relationship बनाना चाहते हैं, तो first table भी होने जरूरी है, key भी होने जरूरी है, फिल्ड होने जरूरी है, तो हमारा answer क्या हो जाएगा, सभी, क्या हो जाएगा, सभी, next question देखते हैं, इन में से किस key के आधार पर relationship बनाया चाहता है, तो देखिए, जो relationship होती है, वो first table में primary की देखिजाते हैं, जो primary की जिसमें लगी है आपके column में, वो second table में भी लगीगी जो first में लगती है, वो primary की कहलाती है, लेकिन वो ही की दूसरी table में लगी तो foreign की कहलाती है, यह आपने पढ़ाओ का concept, तो यहाँ पर बात हो रही है कि इन में से किस key के आधार पर relationship बनाई जाती है, तो हमारा answer क्या हो जाएगा, primary key, next question देखिए, इन में से कौन सा referential integrity का option न नहीं है, क्या scan वाला तो है, तो हमारा answer क्या हो जाएगा, normalization, क्या हो जाएगा, normalization, चलिए, next question देखते हैं, नेमन में से क्यूरी का प्रकार नहीं है, तो option है, cross tab, tap queries, option B, select queries, option C, queries by selection, option D, append queries, तो हमारा answer क्या है, queries by selection, यह क्या है, इसका query का प्रकार नहीं है, next question देखिए, इन में से कौन सा action query का प्रकार नहीं है, mac table, cross tab query, delete query, append query, तो हमारा answer है, वो क्या है, cross tab query, यह जो है, action query का प्रकार नहीं है, next question देखिए, query design window का option नहीं है, query design window का option नहीं है, 1st है हमारे पास criteria, option B, table, option C, sort, option D, format तो देखें कि जो format है वो query design window का option नहीं है तो महारा answer क्या हो जाएगा? format next question दिखिए duplicate query wizard इन में से किसका option है? duplicate query wizard इन में से किसका option है? तो option A है record menu, option B है format menu, option C है new query window, option D है tools तो महारा answer क्या हो जाएगा? new query window next question देखिए इन में से कौन सा new query window का option है? इन में से कौन सा new query window का option है? option A है find unmatched query wizard, option B, simple query wizard, option C, find duplicate query wizard, option D, submit तो महारा answer है, वो क्या है? सभी, यह जितने भी option से सभी होता है ठीक है friends, तो यह मैं आपको relationship का जो chapter है वो उसके questions, objective questions प्रिपार करवा चुके हूँ इसके बाद में इसकी जो बची हुई units इसको भी प्रिपार करवा दूँगी अगर आपको मेरा वीडियो पस दन दाता है तो please like करिए, comment करिए, share करिए, subscribe करिए और इसी तरह से मेरे वीडियो को देखते रहिए, thank you guys करिघे झार तरह से टे अवची बाद से व्रिपटारी, कर दैले-चे मेरे लिए, झाले तो इसके जो डेन के लिए, झाले